हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों जानेंगे oxipod 50 mg syrup के बारे में, जानेंगे इसके कॉम्पोजिशन के बारे में और इसके अल्टरनेट ब्रांड के बारे में और इसके यूजेस के बारे में जानेंगे, ये किस किस कंडीशन में बच्चों को दी जाती है और इसके डोज के बारे में जानेंगे, ये कितनी मात्रा में दिन में कितनी बार ली जाती है। इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में जानेंगे, लेने के बाद ये कैसे काम करती है और लेने के बाद इसके क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं उसके बारे में डिटेल्स में जानेंगे। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो। फ्रेंड्स, बात करें oxipod 50 mg dry syrup के बारे में, तो इसमें होती है cefpodoxime 50 mg प्रत्येक 5 ml में। ये 30 ml की सिरप होती है जो डिस्टिल वाटर के ज़रिए रेडी की जाती है। दोस्तों ये सिरप इंडिगो फार्मास्यूटिकल्स के द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती है, जिसकी मार्केट प्राइस 86 रुपीज़ के आसपास होती है। दोस्तों इसके जो कॉमन ब्रांड नेम है उसमें ओपॉक्स 50 mg syrup होती है, गुड़ से 50 mg syrup होती है, monocef 50 mg syrup होती है। इसके अलावा पॉलीपोड 50 mg syrup होती है। ये सब इसके पॉपुलर ब्रांड नेम है जो मार्केट्स में मेडिकल स्टोर्स पर अवेलेबल होते हैं और इजीली मिल जाते हैं। दोस्तों एरिया वाइज ब्रांड नेम अलग अलग भी हो सकते हैं जो मार्केट्स में मेडिकल स्टोर्स पर अवेलेबल होते हैं, उसमें से आप कोई भी ले सकते हैं। दोस्तों अगर बात करें इसके यूजेस की, तो oxipod 50 mg syrup एक एंटीबायोटिक Medicine है। दोस्तों जब किसी बच्चों में बैक्टीरियल का इन्फेक्शन होता है, चाहे वो ईयर के अंदर बैक्टीरियल का इन्फेक्शन हो, नोज़ के अंदर बैक्टीरियल का इन्फेक्शन हो या आई के अंदर बैक्टीरियल का इन्फेक्शन हो, या फिर throat में बैक्टीरियल का इन्फेक्शन हो या निमोनिया का इन्फेक्शन हो जो लंग्स के अंदर होती है, या फिर यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन हो, सॉफ्ट टिश्यू स्किन का इन्फेक्शन हो या ब्रोंचाइटिस का इन्फेक्शन हो, तो इन सब इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए ये जो oxipod की सिरप होती है सेपोडॉक्सिम, ये prescribe की जाती है। इस सिरप का इस्तेमाल करने से इन सब समस्या को ठीक किया जाता है। बात करें अगर इसके डोज की, तो दोस्तों सेपोडॉक्सिम की जो डोज होती है बच्चों में वो 5 mg पर kg पर डोज होती है। आसान तरीके से अगर समझें, अगर 10 किलो का बच्चा है तो उसे सेपोडॉक्सिम 50 mg की सिरप जो है 5 mg पर kg पर डोज के हिसाब से उसे 50 mg पर डोज सुबह और 50 mg पर डोज शाम को दी जाएगी।
यानी कि oxipod की जो सिरप होगी वो फाइव एम एल सुबह में और फाइव एम एल रात को सोते समय या शाम के टाइम दी जाएगी। ये इसके डोज की सही मात्रा है। बात करें अगर इसके मोड ऑफ एक्शन की तो दोस्तों सेपोडॉक्सिम एक बीटा लैक्टम्स सेफालोस्पोरिन ग्रुप का थर्ड जनरेशन एंटीबायोटिक्स है, जो एक बैक्टीरियासाइडल एंटीबायोटिक्स है। सेपोडॉक्सिम बैक्टीरिया के सेल वॉल सिंथेसिस को इनहिबिट करके बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करती है, जिससे इन्फेक्शन को रोका जाता है। अगर इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसको लेने से उल्टी हो सकती है, चक्कर आ सकता है, मतली आ सकती है, पेट में दर्द हो सकता है, डायरिया की शिकायत हो सकती है। दोस्तों ये सब इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। इसके अलावा अगर और भी कोई साइड इफ़ेक्ट दिखे तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट कीजिए। दोस्तों दवा के रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्यूरीज हो तो प्लीज़ आप हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you so much.